तो दोस्तों काफ़ी लंबा वीकेंड रहने के बाद आज हमारा मार्केट एक गैप डाउन ओपन हुआ है, ठीक ठाक गैप डाउन ओपन हुआ है और मैंने यहाँ पर बिना कंफर्मेशन के एग्रेसिव ट्रेड लिया है पुट साइड में। और आज के प्रीमियम की बात करें, मतलब जो कॉल और पुट के प्रीमियम है उनको देखते हुए नहीं लगता है कि आज कोई तगड़ा मोमेंटम मार्केट में होने वाला है, क्योंकि कोई भी एट द मनी का आप कॉल और पुट अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करोगे तो वहाँ पर आपको हंड्रेड पॉइंट का अंतर दोनों में देखने नज़र आएगा। पुट साइड का अगर पचास रुपये का प्रीमियम चल रहा है एट द मनी का, तो कॉल का एट द मनी का आपको डेढ़ सौ का प्रीमियम नज़र आएगा, यानी कि हंड्रेड पॉइंट का अंतर नज़र आ रहा है एट द मनी के स्ट्राइक प्राइस में। तो जिससे लग रहा है कि इनको मार्केट एडजस्ट करने के लिए साइडवेज रह सकता है, क्योंकि प्रीमियम में इतना बड़ा अंतर रहना एक नॉर्मल चीज़ नहीं है। मान लो मार्केट यहीं से बुलिश हो जाए, ठीक है, तो वैसे ही कॉल के प्रीमियम इतने हाई है तो और भी ज़्यादा कॉल के प्रीमियम बढ़ा के क्या करेगा मार्केट, है ना, जबकि एक्सपायरी तक प्रीमियम को गलाना होता है मार्केट को किसी ना किसी तरीके से भी, चाहे साइडवेज रह के या फिर वॉलेटाइल रह के। तो इसी चीज़ को सोचते हुए मैंने पुट साइड में एग्रेसिव ट्रेड लिया है और क्वांटिटी को भी थोड़ा सा मैंने ज़्यादा कर दिया, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी मोमेंटम यहाँ पे मिलेगा मुझे तो एक स्कैल्प मार के मैं यहाँ से निकल जाऊँगा अपना प्रॉफिट बुक करके। लेकिन एक मिनट से ज़्यादा हो गया है इस ट्रेड को बाई किए हुए, पर इसमें ज़्यादा कुछ हो नहीं रहा है, कॉस्ट के आसपास चल रहा है, ज़्यादा प्रॉफिट में जाने की कोशिश तो नहीं कर रहा है, लेकिन लॉस में तो थोड़ा सा जा रहा है, पर प्रॉफिट में उतना अच्छा आ नहीं रहा है। तो इसमें मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लेने वाला हूँ, मुश्किल से दो तीन पॉइंट का एसएल लेके बंद कर दूंगा। फ़िलहाल आठ सौ तक का प्रॉफिट इसने दिखाया, यानी कि एक पॉइंट ही। तो कुल मिला के मार्केट इतना कोई खास आज रहने वाला नहीं है मार्केट को देखते हुए, क्योंकि तीन दिन वैसे ही छुट्टी थी मार्केट की और आज भी एक बड़ा गैप डाउन खुला है, तो कहीं ना कहीं प्रीमियम डीके करेगा ज़रूर आज, मतलब रेंज बाउंड मार्केट रह सकता है कॉल के प्रीमियम डीके करने के लिए, क्योंकि फ्राइडे को भी जब आ, मार्केट ओपन था तो फ्राइडे के दिन भी कॉल के प्रीमियम बहुत ज़्यादा हाई थे, तो आज कुछ रेंज बाउंड रह के मार्केट ऐसा कुछ कर सकता है। बाकी जब से मैंने ये ट्रेड लिया है तब से इसमें कुछ खास मुझे नज़र नहीं आया, प्रॉफिट लॉस में ही ज़्यादा चल रहा है, मतलब लॉस ज़्यादा बड़ा तो नहीं दिखा रहा है, लेकिन लॉस में ज़्यादा जा रहा है, प्रॉफिट में बहुत कम आ रहा है। अभी कॉस्ट पे चल रहा है तो इसमें एसएल डालने की तैयारी करते हैं, छोटा सा ही एसएल डाल के इस ट्रेड को निकालते हैं, क्योंकि अभी ट्रेड ले लिया तो ये ट्रेड हमारा निकाल के बैठ जाते हैं आराम से, कोई और अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो उसमें देखेंगे। अभी मैं 49 का प्राइस चल रहा है तो यहीं पे प्लेस कर देता हूँ, निकाल ही देता हूँ। तो अभी प्राइस थोड़ा सा कम हो गया, इसको कॉस्ट यहीं से मैनुअली मैं निकाल दूँगा लैपटॉप से। 1500 का लॉस दिखा रहा है तो यहीं पे इसको एग्जिट करते हैं बस। तो यहाँ पर 1400 का लॉस बुक हो चुका है। तीन मिनट के आसपास मैंने इस ट्रेड को होल्ड रखा, ज़्यादा कुछ मिला नहीं तो छोटा सा लॉस लेके मैंने इस ट्रेड को बंद कर दिया है,
क्योंकि आज का दिन ऑप्शन बाइंग का नहीं था। क्योंकि आज का दिन ऑप्शन बाइंग का नहीं था, ऑप्शन सेलर ने ही दोनों साइड, क्योंकि आज का दिन ऑप्शन बायर का नहीं था।